एक सवाल है मेरे पास, मैं पूछना चाहता हूं लेकिन आप लोग गुस्सा हो जाओगे, वो ये है कि क्या एक्चुअली में डीसी के पास एक ऐसा प्लान है जिससे वो मार्वल को हरा सकता है? और मुझे लगता है हाँ, डीसी मार्वल को हराने वाला है। आज मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ कि डीसी वाले क्या क्या प्लान कर रहे हैं और क्या एक्चुअली मार्वल इनसे जीत पाएगा। सो गाइस, मैं हूं Sachin Nigam and let's begin the video.
अब मुझे हेट मत करना, मैं एक लाइन में आपको बता दूंगा कि डीसी मार्वल से बेटर अभी क्यों कर रहा है। अगर आप नहीं जानते हो तो मैं आपको बता देता हूँ। मार्वल की अगर मूवीज को हम साइड में रख दें, मतलब मूवीज को हम नहीं गिनेंगे यहाँ पे, तो एनिमेशन में साथ साथ कॉमिक बुक्स में, साथ साथ एनिमेटेड मूवीज के अंदर और साथ साथ टीवी शोज के अंदर, गेम्स के अंदर और जितनी भी चीज़ें अलग है उन सब के अंदर डीसी जो है वो मार्वल को आराम से बीट करता है। मैं आपको झूठ नहीं बोलूंगा। अभी आप रिसेंटली एग्जांपल ले सकते हैं, जब अवेंजर्स की गेम आई थी हमारी, जो हमने देखी थी, वो इतनी बड़ी फ्लॉप थी, इतनी बड़ी फ्लॉप थी कि आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। लेकिन अगर पांच साल पुरानी एक गेम उठा के देखें जिसका नाम है आर्कम नाइट, आप उस बैटमैन की गेम को एक बार खेल लो, उसके बाद आपको बैटमैन के सपने आएंगे, इतनी मस्त गेम है वो। तो ऑब्वियसली गेम्स के अंदर तो जो डीसी है वो मार्वल को आराम से बीट कर देती है। अब बात करें अगर एनिमेटेड मूवीज की, तो अगर मैं मार्वल की कोई भी एनिमेटेड मूवी उठाता हूँ तो वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। लेकिन अगर आप मार्वल के अलावा उसकी काउंटर पर डीसी की कोई मूवी उठा लो, जैसे फ्लैश पॉइंट पैराडॉक्स, साथ साथ death of Superman, reign of Superman, या फिर पुरानी कोई मूवी अगर आप उठा लेते हैं जैसे मास्क ऑफ the Phantasm, ये इतनी अमेजिंग मूवीज है कि अगर आप इन मूवीज को एक बार देख लेते हो, बाय the way अगर आपने नहीं देखी है तो आपको डेफिनेटली देखना ही चाहिए। अगर आप इन मूवीज को देख लेते हो तो आप डीसी के फैन बन जाओगे और आप मार्वल के बारे में सोचोगे भी नहीं। अगर बात करें टीवी शोज की, तो मार्वल ने तो टीवी शोज में अभी अभी कदम रखा है डिज्नी प्लस के साथ में। लेकिन अगर बात करें डीसी की, तो डीसी वालों ने इतने पहले ही हमारे सामने जो टीवी शोज है वो निकाल दिए थे। जैसे हमारा बहुत ही पुराना शो आता है जिसका नाम था स्मॉलविल, और साथ साथ फ्लैश की बात करें, एरो की बात करें एंड सुपर गर्ल की बात करें तो वो शो तो माइंड ब्लोइंग है। अगर उनके क्रॉसओवर्स की बात करें तो इतने अमेजिंग होते हैं कि आप आराम से उसको किसी बड़ी मूवी लेवल से कंपेयर कर सकते हो। दो साल पहले आया हुआ क्राइसिस ऑन अर्थ एक्स इतना मजेदार क्रॉसओवर था, इतना बढ़िया क्रॉसओवर था कि उसको देखने के बाद में मेरे को लगा था कि अगर डीसी वाले ऐसी मूवी बनाने लग जाए ना तो भाई साहब मजा ही आ जाएगा। सिर्फ और सिर्फ मूवीज के अंदर मार्वल भी आगे चल रहा है, लेकिन उसके अलावा हर चीज के अंदर हमारा डीसी आगे चल रहा है। और डीसी वाले अब अपने यूनिवर्स को कुछ एक्सपैंड करने की कोशिश कर रहे हैं और कुछ रिबूट करने की कोशिश कर रहे हैं। साथ साथ डीसी रिस्क लेता है। वार्नर ब्रदर्स के खास मैं बात बोलना चाहूंगा उनके बारे में कि वो रिस्क लेते हैं, वो नई नई चीजें इंट्रोड्यूस करते हैं मार्केट में जो मार्वल कभी ट्राई करने को सोच भी नहीं सकता। मार्वल का काम है सिर्फ और सिर्फ मीडियोकर मूवीज बनाना, एक अच्छे सीजीआई डिपार्टमेंट को हायर करना, बहुत पैसा डालना और टॉप पे मूवी को पहुंचाना। लेकिन एक्चुअली में अगर आप डीसी की मूवी देखना शुरू करोगे तो आपको पता चलेगा कि वो अडल्ट के लिए बनाई जाती है, इतना ज्यादा स्टोरी डीप उसका होता है और साथ साथ अगर सही डायरेक्टर के हाथ में मूवी पहुंच जाए तो मूवी कहाँ नहीं पहुंच सकती। अगर मैं बात करूं बीवीएस की, बैटमैन सुपरमैन की, तो काफी लोगों ने उसको बहुत ज्यादा हेट दी, बट उसका अल्टीमेट एडिशन अगर आप एक बार ढंग से देखोगे ना, आपको पता चल जाएगा कि एक्चुअली में उससे बढ़िया डीसी की मूवी कोई है नहीं मेरे हिसाब से।
डीसी के पास मार्वल को हराने के लिए इतना मस्त प्लान अभी आ रखा है क्योंकि उन्होंने जो है अपनी आने वाली मूवीज की स्लेट जो है वो हमारे सामने रख दी है। अब मैं आपको एक एक करके बताऊंगा कि उन्होंने कौन कौन सी मूवी के बारे में सोचा हुआ है, तो ध्यान से सुनना। दोबारा मैं बता रहा हूँ, डीसी वाले रिस्क लेना पसंद करते हैं और उसी के हिसाब से इस मूवी को बनाया गया है। सबसे पहले Black Adam, Dwayne the Rock Johnson के पास में, यानी हमारे रॉक के पास में जब मार्वल और डीसी दोनों ऑफर लेके पहुंचे तो उन्होंने मार्वल को साफ मना कर दिया और डीसी के साथ उन्होंने एक ब्लैक एडम मूवी बनाने के लिए सोच लिया था। अब ब्लैक एडम की जो शूटिंग है वो अभी होने ही वाली है, मतलब ऑलमोस्ट खत्म होने वाली है और जो नई नई सीन है वो शूट किए जा रहे हैं। साथ साथ हमारे इसके अंदर जस्टिस सोसाइटी ऑफ अमेरिका भी देखने को मिलेगी और इस मूवी के बाद जो रॉक है उन्होंने ये तक कहा था कि डीसी की हायरार्की जो है वो चेंज होने वाली है, सुपरमैन और बैटमैन को कंपटीशन मिलने वाला है और मार्वल हीरोज तो ब्लैक एडम से लड़ने का सोच भी नहीं सकते। तो मैं तो बहुत एक्साइटेड इस मूवी के लिए। डीसी वाले अभी जो सीडब्ल्यू के टीवी शोज हैं और अपने जो डीसी सिनेमैटिक यूनिवर्स है उनको साथ में जोड़ चुके हैं। फ्लैश का अगर आपने वो एपिसोड नहीं देखा होगा जहां पे एक फ्लैश दूसरे फ्लैश से मिलता है, वो सीन इतना मस्त था और मुझे कहीं ना कहीं लग ही रहा था कि फ्लैश मूवी के अंदर वो सीन हमें देखने को मिलेगा, क्योंकि फ्लैश मूवी के अंदर हमें जो है फ्लैश वो डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्स के अंदर जाता हुआ देखने को मिल सकता है। तो जो अगला शो है जिसके बारे में बात करना चाहता हूँ वो अभी काफी ज्यादा अच्छा चल रहा है, मैंने उसके दो एपिसोड देखे हैं, वो है सुपरमैन और लोएस। काफी अच्छा शो है, बहुत ही अच्छा शो है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो आपको डेफिनेटली देखना चाहिए। अगली मूवी के बारे में बात करें जो किड सेंट्रिक मूवी होने वाली है वार्नर ब्रदर्स की तरफ से, वो होने वाली है स्टैटिक शॉक के बारे में। अब आप नहीं जानते हो तो हमारे माइकल बी जॉर्डन जो कि ब्लैक पैंथर के अंदर हमारे किलमॉन्गर का रोल ऑलरेडी कर चुके हैं, वो डीसी के पास अभी पड़े हुए उनके पीछे और स्टैटिक शॉक मूवी जो है वो डेवलप करने में लगे हुए हैं और ये होने ही वाली है। वो उसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं या फिर उसको प्रोड्यूस कर सकते हैं और ये मूवी एक नए जॉनर को डिफाइन करेगी और डीसी सिनेमैटिक यूनिवर्स में हमें स्टैटिक शॉक का कैरेक्टर दिखाई देगा। उसके बाद सेम इसी थीम के अंदर हमें एक कैरेक्टर देखने को मिलेगा जिसका नाम है ब्लू बीटल। एक एलियन आर्मर के साथ वो पैदा होता है जो कि एक्चुअली में एक बीटल है और काफी ज्यादा अमेजिंग पावर्स के पास आती है। एक टीन है, एक टीन सेंट्रिक स्टोरी है। अगेन मैं कहना चाहूंगा कि स्टैटिक शॉक के साथ में ब्लू बीटल का एक अगर आपको दिखा देते हैं टीम वाला वर्स तो ये बहुत ही मस्त होने वाला है। उसके बाद बात करें बैट गर्ल मूवी के बारे में तो बहुत समय से रूमर चल रहा था कि बैट गर्ल जो मूवी है वो डीसी सिनेमैटिक यूनिवर्स के अंदर बनने वाली है, लेकिन अभी तक उसका कोई भी कंफर्मेशन नहीं था। लेकिन अब वार्नर ब्रदर्स ने जब हमें बता दिया है कि बैट गर्ल मूवी पे काम चल रहा है तो हम तो भैया बहुत ज्यादा एक्साइटेड हैं। प्रीवियसली ये स्पेकुलेट किया गया था कि जॉस व्हीडन जिन्होंने हमारे एवेंजर्स वन और एवेंजर्स टू डायरेक्ट की थी वो शायद बैट गर्ल मूवी को डायरेक्ट करेंगे, लेकिन अब मुझे लगता है कि जॉस व्हीडन को दोबारा से काम मिलने वाला है।
अब मेरे से लोग पूछेंगे कमेंट सेक्शन में कि आप किसके फैन हो, क्या आप मार्वल के फैन हो, क्या आप डीसी के फैन हो। टू बी ऑनेस्ट मैं दोनों का फैन हूं, मैं डीसी का भी फैन हूं, मैं मार्वल का भी फैन हूं। ये आप कह सकते हैं कि अगर मैं 100% मार्वल का फैन हूं तो मैं 99.9% डीसी का फैन हूं, लेकिन मैं कोई भी इन दोनों के अंदर कभी भी डिफरेंशिएट नहीं करता। ना मैं मार्वल की तरफ ज्यादा लीन करता, ना ही मैं डीसी की तरफ ज्यादा लीन करता हूँ। मेरे लिए तो दोनों मूवी अच्छी होती है और मेरे को ऐसा लगता है कि चाहे मार्वल मूवी बनाए चाहे डीसी मूवी बनाए, दोनों में देखना चाहूँगा। And I love both of the companies.
अगला शो जो कि काफी ज्यादा एक्साइटिंग होने वाला है वो है पीस मेकर, जो कि एचबीओ मैक्स पे आएगा। अब इसको बनाने वाले कौन है? हमारे गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी के डायरेक्टर मिस्टर जेम्स गन, और इसमें स्टार कौन करेंगे? हमारे जॉन सीना, जिनको कोई देख नहीं सकता। तो पीस मेकर एक शो होने वाला है जो कि हमें सुसाइड स्क्वाड के बाद में देखने को मिलेगा एंड ऑलमोस्ट ये शो जो है वो खत्म होने वाला है, तो मैं बहुत एक्साइटेड उस चीज के लिए। अगला शो जो वार्नर ब्रदर्स ने अनाउंस किया है या फिर मूवी हम कह सकते हैं, यह है ग्रीन लैंटर्न की मूवी। प्रीवियसली मुझे लग रहा था कि ये मूवी होने वाली है ग्रीन लैंटर्न एंड कॉप्स, जिसमें सारे के सारे बहुत सारे ग्रीन लैंटर्न देखने को मिलेंगे। दस से बारह रिंग्स है ग्रीन लैंटर्न की अगर देखी जाए तो, तो मैं सारी की सारी रिंग्स इस शो के अंदर देखना चाहता हूँ। एक मूवी जिसके लिए मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ दो हज़ार अठारह के बाद में, मैं चाहता हूँ इस मूवी का सेकंड पार्ट बने, वो है एक्वामैन टू। मैं इस मूवी के अंदर जो है हमारी एक चीज को नहीं देखना चाहता है, वो है एम्बर हर्ड। उसको शायद एमिलिया क्लार्क से आप रिप्लेस कर दो, otherwise everything just perfect. Jason Momoa Aquaman के रोल में बहुत ही मस्त लगते हैं, मुझे ऐसा लगता है कि उनको रोल कुछ और देना चाहिए था जैसे लोबो का, बट कोई बात नहीं, मैं एक्वामैन के रोल में भी उनको एक तरह से पसंद करता हूँ। और हाँ, ये मूवी जब बनने वाली होगी तो ये बहुत ही अमेजिंग होने वाली है। दो हज़ार बाईस इसकी रिलीज डेट हो सकती है। अगली मूवी के बारे में बात करें जो कि डीसी के सब कुछ इवेंट को चेंज कर देगी, वो होने वाली है हमारी फ्लैश की मूवी। प्रीवियसली स्पेकुलेट किया गया था कि फ्लैश की जो मूवी आने वाली है वो होने वाली है एक फ्लैश पॉइंट पैराडॉक्स मूवी, जिसमें फ्लैश जो है वो बैक इन टाइम जाएगा अपनी मम्मी को बचाने के लिए, और जब वो बच जाएगी तो जब वो वापस अपनी टाइमलाइन में आएगा तब सब कुछ तहस नहस हो जाएगा। सुपरमैन जो है बहुत पतला हो जाएगा, जो एक्वामैन और वंडर वुमन है उन दोनों की फाइट होगी और हमें कुछ ऐसा देखने को मिल सकता है। लेकिन नई प्लॉट पॉइंट्स की अगर डिटेल को माने तो इस फ्लैश यूनिवर्स के अंदर हमें ऐसा कुछ नहीं देखने को मिलेगा, मतलब टाइम ट्रैवल नहीं देखने को मिलेगा। इंस्टेड जो है वो फ्लैश है वो डिफरेंट डिफरेंट रियलिटीज के अंदर जाएगा और वहां पे कुछ करेगा। और हमें आपको पता ही है इस मूवी इतनी बड़ी होने वाली है कि इस मूवी के अंदर हमारा माइकल कीटन देखने को मिलेंगे, साथ साथ बेन एफ्लेक देखने को मिलेंगे, दो बैटमैन तो ऑलरेडी कंफर्म है, क्रिश्चियन बेल भी अगर इसके अंदर हो जाए तो तीन बैटमैन फ्लैश मूवी के अंदर, it's going to be amazing. Cyborg भी शायद इस मूवी के अंदर देखने को मिल सकता है। तो फ्लैश मूवी एक ऐसी मूवी है जिसके लिए मैं इतना ज्यादा एक्साइटेड हूँ कि मैं आपको बता नहीं सकता। और हाँ, अगर आप नहीं जानते हो तो मैं आपको पहले ही बता दूं, जो फ्लैश है वो मल्टीपल यूनिवर्स के अंदर जाने वाला है और उसी टाइम हमारी डॉक्टर स्ट्रेंज भी रिलीज होगी जो कि मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस के नाम से हमारे सामने आएगी। तो एक्चुअली में जो फ्लैश का जो एक तरह का कॉन्सेप्ट था वो पहले लिया गया था, डॉक्टर स्ट्रेंज से कॉपी किया है, मतलब मार्वल से कॉपी किया है, पहले जो फ्लैश है उन्होंने सोचा था। उसके बाद एक मूवी जो कि जल्दी ही आने वाली है, पूरी मूवी बन चुकी है, हमें शायद एक स्नीक पीक भी देखने को मिल चुका है लेकिन ट्रेलर देखने को नहीं मिला है, वो है Suicide Squad. Suicide Squad movie जल्दी आ जाए तो मैं बहुत एक्साइटेड हो जाऊंगा क्योंकि इसको डायरेक्ट करने वाले हैं जेम्स गन। पूरी मूवी बहुत अमेजिंग है और जेम्स गन ने ये तक बोला है कि आज तक की जो बेस्ट मूवी मैंने बनाई है वो सुसाइड स्क्वाड है। धोखा दिया उन्होंने मार्वल वालों को। उसके बाद अगर अगली सीरीज के बारे में बात करें जो एच बी ओ मैक्स पे आने वाली है वो है बैट व्हील्स। अब बैट व्हील्स अगर आप नहीं जानते तो मैं आपको बता देता हूँ, सिंपली कहानी है बैटमैन की जो कार है यानी हमारी बैट कार, उसका जो सिंपली एक तरह का सीरीज होगा, एनिमेटेड सीरीज होने वाला है, इसके अलावा कुछ नहीं, थोड़ा कॉमेडी भी हो सकता है। तो मैं एक्साइटेड उस चीज के लिए और मैं ज्यादा नहीं देखूंगा बट हाँ मैं इसको देखना जरूर चाहता हूँ। उसके बाद the Batman movie, Matt Reeves की Batman movie starring Robert Pattinson, इस मूवी के अंदर हमें बैटमैन देखने को मिलेगा और उसकी शुरुआत कैसे हुई है वो हमें देखने को मिल सकता है। इस मूवी के अंदर बैटमैन ईयर वन हमारा कॉपी जो है कॉमिक्स के कॉपी किया गया है, काफी ज्यादा कुछ स्टोरी लाइन वहां से ली गई है और रॉबर्ट पैटिंसन इस मूवी के अंदर हमें देखने को मिलेंगे।
फाइनली इस मूवी की जो शूटिंग है वो खत्म हो चुकी है और हमें किसी भी दिन जो है इसका टीजर ट्रेलर, एक और ट्रेलर हमें देखने को मिल सकता है and I am so much excited for that. उसके बाद बात करें एक कैरेक्टर के बारे में जो मैं काफी समय से देखना चाहता हूँ और डीसी के अंदर ये आनी चाहिए, वो है ज़टाना। ज़टाना अगर आप नहीं जानते तो Zatanna is basically a magician, लड़की है, बहुत अमेजिंग है। मैं ज़्यादा नहीं बोलूंगा क्योंकि इसको देखने के बाद ही आपको मजा आएगा। लेकिन हाँ, अगर आपने पुराने शोज देखे हैं डीसी के लाइक जस्टिस लीग, तो उसमें आपने ज़टाना जरूर देखी होगी। उसके बाद एक शज़ैम मूवी का सेकंड पार्ट यानी Shazam Fury of the Gods, यहाँ पर हमें ब्लैक एडम का पोस्ट क्रेडिट सीन भी देखने को मिल सकता है। I am so excited for it. Zachary Levi जो कि एक अमेजिंग कैरेक्टर है और एमसीयू के अंदर उनको जब काम नहीं मिला, अच्छे से उनको ट्रीट नहीं किया, तो डीसी वाले ने उनका दामन थाम लिया और हमें शज़ैम का सेकंड पार्ट देखने को मिलेगा। फर्स्ट पार्ट भी काफी अच्छा था, मैं ये नहीं कहूंगा बहुत ज्यादा ही अच्छा था, बेसिकली वो बच्चों के लिए था। सेकंड पार्ट से मैं एक्सपेक्टेशन कर रहा हूँ कि कुछ अलग ही करने वाले हैं and I am so excited for that. Recently DC वालों ने बैट वुमन का नया सीजन अनाउंस किया है जो कि आप बिल्कुल भी मत देखो, इट्स अ पैथेटिक शो, बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, मत देखो। उसके बाद जीसीपीडी एक ऐसी मिनी सीरीज आने वाली है एचबीओ मैक्स पे जो कि इंस्पायर होगी द बैटमैन की सीरीज से। कमिश्नर गॉर्डन का ये सीरीज होने वाला है और साथ साथ बैटमैन के यूनिवर्स में जो भी चीजें होंगी वो यहाँ पे कंटिन्यू की जाएंगी। मैं इसको देखूंगा जरूर क्योंकि अगर मैं बैटमैन मूवी देखूंगा तो इसमें आगे क्या हो रहा है वो मैं भी देखना चाहता हूँ। एक सीरीज वार्नर ब्रदर्स अभी अनाउंस करने वाला है जिसका नाम है डीएमसी। अगर आप डीएमसी के बारे में नहीं जानते हो तो बेसिकली कॉमिक स्टोरी लाइन थी जहां पे फ्यूचर के अंदर दिखाया गया था सब कुछ तबाह हो गया था, तो एक डिस्टोपियन अपोकलिप्टिक वर्ल्ड की कहानी है, काफी अच्छी है, देखूंगा क्या होता है इसके अंदर। इसके बाद जो एक चीज मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ जिसको लेकर, वो है गॉथम नाइट्स। ये गेम मैं जरूर देखना चाहता हूँ। एक नया स्पिन है उनका गेम्स पे, पी एस फाइव पे, पीसी पे और काफी जगह ये रिलीज होने वाला है। इस गेम को खेलने के लिए मैंने अपने पीसी के स्पेक्स भी बढ़वा लूंगा और काफी ज्यादा एक्साइटेड हूँ इस गेम को खेलने के लिए। साथ साथ अगर भूलना नहीं है आप लोग, अगर आप गॉथम नाइट्स गेम खेलोगे तो इसके साथ में सुसाइड स्क्वाड की गेम भी आ रही है जो कि आर्कम सीरीज के बाद में ही की कहानी है। सुपरमैन इसके अंदर देखने को मिलेगा, ब्रेनियाक देखने को मिलेगा और पूरा Suicide Squad, Harley Quinn, Deadshot, King Shark. I am so happy for that. उसके बाद एक सीरीज हमें देखने को मिलेगी सुपर हीरो हाई, जहां पे डीसी सिनेमैटिक यूनिवर्स में जितने बच्चे हैं, लड़कियां खासकर, उनका हमें कॉलेज दिखाया जाएगा। अब देखो, मैंने शुरू में आपको क्या बताया था कि डीसी वाले, वार्नर ब्रदर्स वाले अभी रिस्क ले रहे हैं, नई नई चीजें इंट्रोड्यूस कर रहे हैं जो कि मार्वल नहीं कर सकता। उसके बाद लास्ट में हमें दिखाया जाएगा लीग ऑफ सुपर पेट्स, जहां पर हमें दिखाया जाएगा क्रिप्टो और साथ साथ जो हमारा बैटमैन का डॉग है वो भी। अब मैं दोबारा बोलूंगा कि ये चीज मार्वल नहीं कर सकता, मार्वल इतना रिस्क नहीं ले सकता, लेकिन डीसी वाले रिस्क ले सकते हैं। और इसलिए ही मुझे ऐसा लगता है कि डीसी वाले जो है कभी ना कभी, शायद कहीं ना कहीं इन सब चीजों को अगर हम जोड़ के देखें तो वो आराम से हरा सकते हैं मार्वल को।
Thank you so much for watching this video guys. आप comment सेक्शन में बताना और मैं यहाँ पे पोल डाल दूंगा या फिर कहीं पे पोल डाल दूंगा, आप जाके मुझे जरूर बताना। इंस्टाग्राम पे पोल डालूंगा, हाँ वहां पे आप मुझे बताना कि कौन जीतेगा, मार्वल या फिर डीसी। आपके वो डिसाइड करेंगे कौन जीतने वाला है ये फिल्म स्टोरी की race. Thank you so much for watching this video guys. मैं हूं Sachin Nigam, मिलूंगा आपसे अगली वीडियो के अंदर। Bye guys, take care, love you all and have a great amazing day.